हाई गाईज हम लोग पढ़ रहे हैं इंसर्ट एट एन पोजिशन यानि कि एन्थ पोजिशन इन सिंग्ली सर्कुलर लिंक्ड लिस्ट यह बहुत ही एजी है इसमें आपको एन्थ पोजिशन पर यानि कि इन दोनों के बीच में या फिर इन दोनों के बीच में कहीं भी एक नोड इंसर्ट करना है नया तो अब क्या करते हैं देखिए सबसे पहले हम लोग एक नया नोड बनाएंगे इसको पॉइंट करेगा पी इसको यूज़ करेंगे आप इसमें डेटा डाल सकते हैं अब हम लोग क्या करने वाले हैं जिससे कि इस नोड को मैं इंसर्ट करना चाहता हूं इन दोनों के बीच तो इसके पॉइंटर पार्ट में होना चाहिए इसका अड्रेस तो सिंपली सबसे पहला काम हम लोग यह करेंगे कि इसके अड्रेस को यहां होल्ड करेंगे ठीक है देन इसके पॉइंटर पार्ट में होना चाहिए इसका अड्रेस अब हम इसके पॉइंटर पार्ट में इसक एड्रेस लिक देते हैं तो यह कुछ इस तरीके से connect हो जाता है अब यह simply हमें दिखाए दे रहा है singly circular linked list भी यह ऐसे गया और यह ऐसे और यह ऐसे और यह ऐसे ठीक है फिर यह वापस से अब यह सबसे easy है इसमें हमें कुछ भी ज्यादा कुछ करना नहीं है ठीक है तो यह है insert at nth position in singly circular linked list थैंक्स पर वाचिं दूस वीडियो